हेलो दोस्तों, मैं हूं सत्येंद्र और स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों, एक हेल्दी बॉडी जीवन में उत्साह भरने का काम करती है, जिसमें पेट एक अहम भूमिका निभाता है। माना गया है कि बॉडी की most of the internal problem पेट से जुड़ी होती है, क्योंकि पेट फूड रिसीव करता है और एनर्जी के फ्लो में हेल्प करता है। अक्सर देखा गया है कि रॉन्ग डाइट की वजह से पेट में कई प्रॉब्लम्स हो जाती है, जिसमें पेट दर्द भी शामिल है। पेट दर्द एक आम प्रॉब्लम है जो किसी को भी किसी भी समय हो सकती है। वहीं कुछ मामलों में यह प्रॉब्लम किसी सीरियस डिजीज के लक्षण के रूप में भी सामने आ सकती है। तो दोस्तों, आज के वीडियो के माध्यम से हम पेट दर्द, इसके टाइप और उसके कॉज को समझेंगे। दोस्तों, आपके पेट में बहुत सारी ऑर्गन्स होती है। आपके लीवर, अपेंडिक्स, पैनक्रियाज और इंटेस्टाइन सभी आपके चेस्ट और पेल्विस के बीच के एरिया में होते हैं। इन ऑर्गन्स में से किसी एक को इफेक्ट करने वाली कंडीशन पेट दर्द का कारण बन सकती है। दोस्तों, दर्द का टाइप्स दर्द के अलग कारणों के आधार पर निर्भर करता है। कभी कभी पेट में दर्द एक धीमे दर्द की तरह महसूस हो सकता है, तो कभी एक तेज ऐंठन वाला दर्द या अचानक cramp लाइक पेन हो सकता है। यह पेन कंटिन्यूअस भी हो सकता है या बारी बारी से आ जा सकता है। दोस्तों, नॉर्मल पेट दर्द सामान्य तौर पर गलत खान पान और indigestion की वजह से होता है। यह पेट के पूरे या आधे भाग को अफेक्ट करता है। इस प्रकार के दर्द बिना ट्रीटमेंट के भी ठीक हो जाते हैं। वहीं localized पेट दर्द सामान्य दर्द से गंभीर होता है। यह अक्सर पेट के किसी एक हिस्से को अपना निशाना बनाता है। अल्सर या अपेंडिसाइटिस इस प्रकार के दर्द का कारण हो सकते हैं। वहीं cramp यानी कि ऐंठन वाला दर्द सूजन, diarrhoea, constipation या पेट फूलने के कारण हो सकता है। लेकिन female में यह दर्द आमतौर पर periods, misscarriage या reproductive system से जुड़ी किसी बीमारी की वजह से भी हो सकती है। वहीं चौथे टाइप के पेट दर्द यानी कि कोलिकी पेन में दर्द पेट में लहरों की तरह आता है। यह दर्द बार बार शुरू हो जाता है और अचानक बंद भी हो जाता है। इस तरह का दर्द अधिक सीरियस डिजीज जैसे कि गॉल ब्लैडर स्टोन या किडनी स्टोन के कारण हो सकता है। दोस्तों, पेट दर्द में हमारे पेट का अलग अलग भाग अफेक्टेड होती है और यह समझना कि आपका दर्द कहाँ केंद्रित है आपके दर्द के सही कारण का पता लगाने में मूल्यवान साबित हो सकता है। तो चलिए जानते हैं पेट के अलग अलग हिस्से में दर्द किस डिजीज को इंडिकेट करता है। दोस्तों, हमारे पेट के चार प्रमुख हिस्से हैं, जिसमें पेट का ऊपर का हिस्सा, निचला पेट, पेट की दाईं ओर का हिस्सा और पेट के बाईं ओर का हिस्सा शामिल है। दोस्तों, indigestion, acid reflux, gallstone, gastritis, irritable bowel syndrome, pancreatitis, peptic ulcer और लीवर से जुड़ी डिजीज के कारण पेट के ऊपरी हिस्से में दर्द हो सकती है। वैसे पेट के ऊपरी हिस्से में दर्द हमारे हार्ट, लीवर, लंग से रिलेटेड है। स्टमक और ईसोफेगस में होने वाले पेन हमारे पेट के ऊपरी हिस्सों में ही होता है। दोस्तों, पेट के निचले हिस्से में दर्द होने का मतलब है नाभि के नीचे दर्द हो रहा होगा। अक्सर नाभि के नीचे दर्द होना पेट में खराबी की निशानी होती है, लेकिन जरूरी नहीं कि हमेशा पेट में खराबी की वजह से ही पेट के निचले हिस्से में दर्द हो। इसके कई अन्य गंभीर कारण भी हो सकते हैं। पेट के आसपास कई ऐसे ऑर्गन्स होते हैं जिसकी वजह से आपको निचले हिस्से में दर्द हो सकता है। इन ऑर्गन्स में ब्लैडर, यूटेरस और ओवरी शामिल है। पेट के निचले हिस्से में स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन और रेक्टम होता है। अगर इन ऑर्गन्स में किसी भी तरह की परेशानी होती है तो पेट के निचले हिस्से या नाभि के नीचे दर्द हो सकता है। गैस्ट्रोएंटराइटिस, हार्निया, periods, UTI यानी कि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, constipation और किडनी में स्टोन के कारण आपके पेट के निचले हिस्से में दर्द हो सकता है।
दोस्तों, पेट के बाईं ओर दर्द होना एक गंभीर समस्या है। इसके पीछे कई रीजन और बीमारियां हो सकती है। अगर आपको पेट के बाईं ओर दर्द के साथ बुखार, चेस्ट पेन, diarrhoea, stool में ब्लड, उल्टी और सूजन जैसे कोई भी लक्षण दिखे तो आपको डॉक्टर से तुरंत संपर्क करना चाहिए। पेट के बाईं ओर colon, spleen, left kidney, left ovary और female में फैलोपियन ट्यूब होता है। लेफ्ट साइड में पेन होना इन ऑर्गन्स में प्रॉब्लम का कारण भी हो सकता है। दोस्तों, पेट के बाईं ओर होने वाला दर्द यह संकेत करता है कि आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के साथ कुछ गड़बड़ी है। वैसे तो बाईं ओर पेट दर्द ज्यादातर गैस के कारण होता है, लेकिन कभी-कभी यह अधिक गंभीर स्थिति जैसे कि diverticulitis, appendicitis, stomach ulcer, cancer, ovarian cyst और एनलार्ज स्प्लीन के कारण हो सकते हैं। दोस्तों, पेट के दाहिनी तरफ दर्द आमतौर पर गंभीर नहीं होता है। ये इंटेस्टाइन में फॉर्म्ड गैस की वजह से हो सकता है, लेकिन अगर दर्द तेज और लंबे समय तक होता है तो यह कुछ बीमारियों को इंडिकेट कर सकता है। पेट के निचले दाहिने हिस्से में दर्द कई रीजन से हो सकता है, जिसमें फ्लू, हर्निया, अपेंडिसाइटिस और यहाँ तक कि कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी भी शामिल है। दोस्तों, पेट दर्द होने पर अपने लाइफस्टाइल में कुछ बदलाव लाना चाहिए, जिसमें आपको सुबह सुबह उठते ही 1 या 2 गिलास पानी पीना चाहिए, जिससे हमारा पेट अच्छी तरह से साफ हो सके। खाने में ज़्यादा ऑयली चीज़ जैसे समोसा और पकौड़े नहीं खाने चाहिए और मैदे और बेसन से बनी चीज़ें कम खानी चाहिए। ज़्यादा चाय, कॉफ़ी नहीं पीनी चाहिए। मोशन को ज़्यादा देर तक रोक कर नहीं रखना चाहिए। एक्सरसाइज करने के बाद तुरंत बहुत ज़्यादा पानी नहीं पीनी चाहिए। रात को खाना हल्का जैसे लौकी, तोरई, टिंडे, परवल इत्यादि खाना चाहिए, क्योंकि यह सब्जियां हल्के गुण वाली होती हैं और आसानी से डाइजेस्ट भी हो जाती है और पेट में गैस नहीं बनाती। रात के समय ज़्यादा तेल, मिर्च और मसाला वाला खाना नहीं खाना चाहिए। रात में ज़्यादा देर तक जगना नहीं चाहिए, क्योंकि ज़्यादा देर तक जगने से पेट में गैस बनता है, जिसके कारण कभी-कभी पेट और सीने में दर्द होने लगता है। रात में खाना जल्दी खा लेना चाहिए, क्योंकि सोने और खाने में 3 घंटे का अंतर होना चाहिए, ताकि खाना का डाइजेशन अच्छे से हो पाए और शरीर की रिपेयरिंग का काम भी अच्छे से हो पाए। और साथ ही रात को खाना हल्का और सुपाच्य होना चाहिए। दोस्तों, लाइफस्टाइल में बदलाव जैसे कि बैलेंस डाइट और रेगुलर एक्सरसाइज करने से पेट दर्द की प्रॉब्लम को कम करने या खत्म करने में मदद कर सकता है। पर्याप्त मात्रा में पानी पीना और पेट खराब करने वाली चीज़ों से दूर रहना आवश्यक है। इसके अलावा अपने हाथों को नियमित रूप से धोने से उन इन्फेक्शन को रोकने में मदद मिल सकती है जो गैस्ट्रोइंटेस्टिनल प्रॉब्लम का कारण बन सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों, इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें।